जहिन मित्रो Let's Easy to Learn YouTube चैनल पे मैं रौशंतिवारी आप सबों का स्वागत करता हूँ आप सबों का रिस्पॉन्स कापी अच्छा है इस रिस्पॉन्स को देखते हुए और आप सबों के चरोरत को ध्यान में रखते हुए मैं आज से कक्छा दसवी का भी साइन्स का जो नोट्स होगा मैं अपने YouTube चैनल Let's Easy to Learn पे डाल रहा हूँ तो आप सबों से आगरा रहेगा कि आप हमारे YouTube को चैनल को सस्क्राइब करे वीडियो को लाइक करे और अधिक से अधिक सेयर भी करे आज हम पहला अभ्यास कक्छा दस का NCRT का है जो की अपलोड बना के आप अपलोड कर दूँगा अपने YouTube चैनल पे तो आप इससे देख लेंगे इसका नोट्स तयार कर लेंगे और इसको याद करने की कोशिज करेंगे NCRT का पहला अभ्यास में सबसे पहले जैसा की हम हर वीडियो में करते हैं हर चैप्टर में करते हैं कि पहले important points जो है उसको देख लेंगे उससे related वीडियो हम एक दो अपलोड कर देंगे उसके बाद चैप्टर से और important points को आपको याद करते जाना है कोशिश कीज़ेगा वीडियो को अधिक साथ की अंतर तक देखने का और question answer को याद करने का अध्याए एक का चैप्टर है रसाइनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरन देखिए पदार्थ की दो अभिक्रियाएं पदार्थ में दो प्रकार के अभिक्रियाएं होती है बहुतिक अभिक्रियाएं और रसाइनिक अभिक्रियाएं ठीक है पडिवर्तन भी दो प्रकार का होता है बहुतिक पडिवर्तन और रसाइनिक पडिवर्तन तो इस अभ्यास में हम लोग रसाइनिक अभिक्रियाएं के बारे में पढ़ेंगे और एवाम उसके जो समीकरन होंगे उसके बारे में ठीक है तो ध्यान से देखिएगा और कोशिस किजेगा अधिक साधिक इसको याद करने का ऐसे परिवर्तन जिसमें नए गुनों वाले पदार्थों का निर्मान होता है उसे रसाइनिक परिवर्तन कहते हैं जिस परिवर्तन के दोरान एक नए परकार के पदार्थ का निर्मान होता है उसको रसाइनिक परिवर्तन कहते हैं ऐसे पदार्थ जो किसी रसाइनिक अभिकरिया में हिस्सा लेते हैं उन्हें अभिकारक कहते हैं रसाइनिक अभिक्रिया द्वारा नए पदार्थ बनते हैं इसमें जो भाग लेता है उसको अभिकारक कहते हैं और ऐसे पदार्थ जिसका निर्मान रसाइनिक अभिक्रिया में होता है उन्हें उत्पाद कहते हैं यानि कि अभिक्रिया के परिनाम स्वरूप जो पदार्थ ब परिवर्तन करते हैं, इसमें जो भाग लेगा उसको अभिकारक कहेंगे, जो जो अभिकरिया के पडिनाम स्वरुप बनेगा, उसको उत्पाद कहेंगे, उदारन के लिए, अब रसाइनिक अभिकरिया के क्या-क्या उदारन, याद रखेगा इसको, क्योंकि यहां से अब्जे परिवर्तन होता है, तापमान में परिवर्तन होता है, गैस का उत्सरजन, यानिक रसानिक अभिकरिया के दोरान जो है, उसके पदार्त के अभस्ता में परिवर्तन होगा, रंग में परिवर्तन होगा, तापमान में परिवर्तन होगा, और गैस का उत्सरजन होगा, आगे देखिए, रसाइनिक परिवर्तन को परदरसित करना, रसाइनिक परिवर्तन को आप किस प्रकार परदरसि इसको अभिक्रिया किया गया तो इसके परिनाव सरुक जिंक सल्फेट प्लस यह क्या हो गया हाइड्रोजन बना अभिकारक हो गया LHS में और H3 देखे आप RHS में जो है उत्पात दिखाएगा ठीक है रसाइनिक समीकरन जैसे इसी का दिया हुआ है जिंक का होता है जैडन और H है इसको ध्यान में रखिएगा चलिए आगे देखिए रसाइनिक समीकरन क्या है ठीक है रसानिक समिकरन रसानिक अभिकरिया रसानिक समिकरन द्वारा निरूपित की जाती है रसानिक समिकरन में तत्वों के प्रतीक और अभिकारक जो प्रतीक है या अभिकारक है जो अभी आप देखी चुके हैं और उत्पादों के रसाइनिक सूत्र उसकी भौतिक अवस्था के साथ लिखे जाते हैं। इतने दिग्री ताप पर कितने दिग्री उस्मा पर आप जो है इसको ये अभिक्रिया को संपादित किये हैं। वैसे कक्षा नाइन्थ में भी है द्रबमान संरक्षन का नियम है किसी भी रसानिक अभिक्रिया में द्रबमान का ना तो निर्मान होता है और नाइनी विनास होता है उर्जा संरक्षन का भी नियम यही है इसको भी याद रखेगा ना तो उर्जा को बनाया जाता है ना ही उर करन को संतुलित किया जाता है चरन बद संतुलित करना किस प्रकार आप संतुलित किजेगा उसको देखिए चरन एक रसानिक समीकरन लिखर परतेक सूत्र के चारो और बॉक्स बना लीजिए यानकि इस प्रकार आप समिकरन लिखिए और इसका बॉक्स में दिसे F2 है दोहा का होता है और H2O जल से अभी किरिया किया उसके बाद F2O3 हो गया और H2 क्या हो गया ये मुक तो हो गया संतुलित करते समय बॉक्स के अंदर कुछ भी परिवर्तन नहीं कीजिए यानकि आप जब इसको संतुलित कीजिएगा तो इसमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं कीजिएगा चरन 2 पहला तो आप इसको लिखिए इसको बॉक्स के अंदर लिखिए दूसरा चीन समिकरन चरंदो में समिकरन में उपस्तित विभिन तत्वों के परमानुओं की संख्या नोट किजिए यान कि तत्व का जो परमानु संख्या है उसको नोट करना है जैसे कि है F1 का 1 और उतपाद में 3 hydrogen का 2 उतपाद में 2 oxygen का 1 और उतपाद में 4 यान कि उतपाद जो बना इसमें कितना है 4, 3 है देखे उतपाद में 3 यहां 1 ठीक है उसके बाद H2 यहां पर H2 यहां थोड़ा mistaking है यहां पर oxygen का यहां फोर दे दिया है 3 होगा ठीक है इसको ध्यान में रखिएगा इधर 1 है oxygen O का और यहां पर F1 इधर 3 है ठीक है इधर 3 दिया है ठीक है इसको देख लेते हैं आगे क्या है इसका region आगे देखिए चरन जो भी इसका है LHS में परमानू संख्या क्या है और RHS में क्या है इस दोनों को लिख लेंगा उसके बाद चरन तीन में सबसे अधिक परमानू वाले तत्व को अभीकारक या उत्पाद की साइट अनुचित गुनांक कर संतुलित कर लिजे यानि कि उत्पाद के साइट में आप जो है उसको गुना करके संतुलित कर लिजे जैसे देखिए F e पलस 4 से इसको गुना किया गया है 8 हो गया है तो H 8 हो गया Oxygen 4 हो गया क्योंकि यहाँ पर O 4 था देखिए यहाँ O 3 था Mistaking था यहाँ पर O 4 है ठीक है F e O 4 तो यहाँ पर O 4 है उसके बाद यहाँ पर 2 तो इसको O 4 बनाने के लिए कर लिया गया है तो अब यहाँ पर क्या हो गया है इस तरफ आप एक मिठम आपको दरसाते हैं आप लोग देखिएगा यहाँ पर O को 4 देके तो बना लिया है O 4 देके यहाँ पर H to 8 हो गया O 4 हो गया क्योंकि इस साइड में O 4 था ठीक है अब क्या हो गया तो इधर यदि आप 4 किये हैं तो दूसरे साइड भी आप क्या कीजेगा 8 कीजेगा तो यहाँ पर भी जो है न 4 लगा के आगे देख रहे हैं इसको 8 बना लिया गया है ठीक है तो आप लोग देख लिये आगे देखिए सभी तत्वों के परमानों की संख्या अभी क्रिया के दोनों और समान होनी चाहे यहाँ कि जितने भी तत्व जैसे यहाँ पर देखिए F E को भी 3 करके बना लिया है F E देखिए इधर F E 3 है दूसरे साइड भी F E 3 किया गया है F E 8 हो गया तो इधर भी 4 लगा के 8 कर लिया गया है यहाँ ओ 4 ही था दोनों तरफ बराबर हो गया चैनल 5 अभी कारों को एब मुतपादों को की भहतिक अवस्था लिखना अब इसकी भहतिक अवस्था क्या है इसको लिखना है जैसे यहाँ पर ठोस के लिए S लिखिएगा द्रब के लिए L लिखिएगा लिक्वीड हो जाएगा S से सॉलिड हो जाता है गैसी अवस्था के लिए G होता है यानि उसके कोस्ट में लिखना है कि उसकी अवस्था क्या है ठीक है इसको ध्यान में रखियागा क्योंकि ये काफी important question है अब्यास में आपको काम देगा ठीक है और 3Fe जैसे solid है लोहा, gas उसकी G हो गया, Fe 3O3 ये solid हो गया और उसके बाद फिर H2 gas हो गया कुछ आवसेक परिस्तितियां जैसे ताप, दाव या उत्परेरक आदी को भी तीर के निसान के उपर या नीचे लिखा जा सकता है यानि कि आप यहाँ पर arrow mark देखिएगा, arrow mark जो है यहाँ, इस arrow mark के बीच में ताप, दाव वगेरा लिखा जाता है, ठीक है चली, चरंद 6, समझ में आ गया, अब आगे देखिए, रसाइनिक अभिकरिया के परकार, किस परकार, रसाइनिक अभिकरिया कितने परकार के होते हैं, बहुत ही इंपोर्टेंट चीज करवा रहे हैं, इसको काफी ध्यान में रखेगा, क्योंकि यही सब पूछा जाता है, बियोजन अभिकरिया होता है, ठीक है, तो इस सब को देखेंगे आगे, सन्योजन अभिकरिया देखिए, इस अभिकरिया में 2 या 2 से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद है, जैसे कोईले का दःन, C, सॉलिड कोईला हो गया और ऑक्सिजन की उपस्तितिम वोग जलेग तो CO2 carbon dioxide gas बनाएगा ठीक है जैसे जल का hydrogen हो गया और oxygen मिलके अभिक्रिया किया तो H2O जल बनाया liquid हो गया COO बिना बुजा हुआ चुना है और calcium oxide है उसको oxygen की उपस इसको जल से अभिक्रिया करवा दिये तो बिना बुजा हुआ चुना calcium hydroxide बन गया ठीक है आगे देखिए उस्मा छेपी अभिक्रिया जीन अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्मान के साथ साथ उस्मा का भी उत्सरजन होता है उस्मा छेपी अभिक्रिया खलते हैं कि उस्मा जिसमें उस्मा भी निकलेगा उसको उस्मा छेपी अभिक्रिया कहेंगे ठीक है जैसे प्राकृतिक गैस का दहन CH4 होता है प्राकृतिक मिठेन का सुतर होता है O2 के साथ उपस्किती में जलेगा CO2 बनाएगा और H2O जल भी मुक्त होगा साथ ही इसमें उस्मा भी मुक्त होता है तो जिसमें उस्मा भी मुक्त होगा उसमा चेपी अभी करिया केंगे जैसे स्वासन एक उसमा चेपी अभी करिया है ध्यान में रखियेगा प्राकृतिक गैस का जलना तो उसमा चेपी अभी करिया है ही हम लोग जो स्वास लेते हैं तो ये स्वासन जो है ये भी क्या है उस्मा 6P अभिक्रिया है इसको ध्यान में रखेगा C6H12O6 इसका ऑक्सिजन के साथ जैसे ही अभिक्रिया कीजेगा तो CO2 कारवन डायोकसाइड और हाइडरो जल मुक्त होगा और उस्मा होगा इस अभिक्रिया में एकल अभिकारक तूटकर दो या दो से दो या उससे अधिक उत्पाद बनते हैं एक अभिकारक तूटकर दो उत्पाद बनते हैं इसको ध्यान में रखेगा वियोजन, सन्योजन, दो उत्पाद मिलके एक उत्पाद बनाया, दो अभिकारक मिलके एक नया उत्पाद बनाया, वियोजन में हो गया एक उत्पाद विखंडित होके दो नय अभिकारक जो है, वो विखंडित होके दो नय उत्पाद बनाते, इसको ध्यान में रखेगा, ठी किया गया उस्मा द्वारा किया गया वियोजन है ठीक है उस्मिय वियोजन यानि कि उस्मा द्वारा जो वियोजन होगा उसको उस्मिय वियोजन कहेंगे ठीक है जैसे देखिए उस्मा द्वारा जो वियोजन होगा उस्मिय वियोजन हो जाएगा यानि कि अभी देखिए एक म ऊत्तुमा के कारण जो पदार्थ अलग होगा जैसे दिखिए ऐ त्ली फेरस सल्फेट को जब आप उसमा पटेakat आ जाएंगा तो फेरस आक्साईड बन जाएगा ठीक है आगे देखिए चुना पत्थर को जब आवुसमा पे गर्म कीजेगा तो बीना बुझा हुआ चुना अलग हो जाएगा और कार्बन डाउक्साइड अलग हो जाएगा वेद्यूत वियोजन हो जाएगा इसके द्वारा भी जो है आप जल में जब वेद्यूत धारा परवाहित कीजेगा तो H2 hydrogen gas और oxygen gas क्या हो जाएगा अलग-अलग हो जाएगा इससे related एक प्रसन पूछा जाएगा प्रियोग में आप देखिएगा अब्यास के दोरान है इस प्रसन को ध्यान में रखेगा इस चितर को भी ध्यान में रखेगा कि जब जल में आप कोई पनी में graphide का रड दालते है और personally red के उपर प्रसन लगा हुआ होता है तो इस प्रकार से क्या होता है एक में इसमें होता है दहन एनोड और cathode होता है आप देख रहे होंगे एनोड में oxygen और cathode पे hydrogen यह जो रूचर होता है इस पे एनोड पे oxygen gas मुक्त होता है और cathode पे hydrogen gas मुक्त होता है इसको ध्यान में रखेगा यहां से objective में प्रसन पूछा जाता है ठीक है उधारन के लिए सूरी के प्रकास की उपस्तिती में होने वाला वियोजन प्रकासिये वियोजन ठीक है अभी देखिए वेदुतिये वियोजन हो गया उसके बाद था उसमिये वियोजन संयोजन और अब प्रकास की उपस्तिती में जो ब्योजन होगा उसको प्रकास की उपस्तिती में जो ब्योजन होगा उसको प्रकास की उपस्तिती में जब इसको कीजेगा तो AG अलग हो जाएगा और CL2 अलग हो जाएगा ठीक है इस प्रकार एक और AG BR दिया हुआ है इसका AG अलग हो प्रकासिय वियोजन इस अभिक्रिया का उप्योग स्याम स्वेत फोटोग्राफी में होता है ठीक है उसमा सोसी अभिक्रिया जिन अभिक्रियाओं में अभिकारक को तोरने के लिए उसमा प्रकास या विद्यूत उर्जा की आवसकता होती है उसको उसमा सोसी अभिक्रिया कहत कम क्रिया सिल्टत्व को उसके योगिक से जो है उसको अलग कर लेता विस्थापित कर लेता है ठीक है इसलिए इसको विस्थापन अभिक्रिया करते हैं इन अभिक्रिया में फिर से रिपीट कर देते हैं ध्यान में रखेगा इन अभिक्रियाओं में अधिक क्रिया उसके योगिक से विस्थापित कर देता है उदारन के लिए यहाँ पर दिया हुआ F.E.C. F.E. P.L.S. C.U. S.O. 4 जब इन दोनों के साथ अविक्रिया कराया गया तो F.E. के साथ क्या हो गया S.O. 4 अविक्रिया कर लिया और C.O. क्या हो गया अलग हो गया ठीक है लोहे की कील यहाँ पर एक वो दिया हुआ लोहे की कील पर भूरे रंग के कॉपर की परत जम गई C.U.S.O. 4 के नीले विलियन का रंग F.E.S.O. 4 के निर्मान के कारण हो गया उसी तरह से एक और दिया हुआ है Z.N. C.U.S.O. 4 किया गया अविक्रिया में उत्पादों का निर्मान दो योगिक के बीच दो योगिकों के बीच आयनों के आदान परदान से होता है जैसे देखे सोडियम सलफेट N.A.2.SO.4 इसका जब अविक्रिया कराए गया बेरियम कलोराइड B.A.C.L.2 के साथ तो बेरियम सलफेट बन गया B.A.SO.4 और सोडियम कलोराइड इधर बच गया टू N.A.C.L. ठीक है आगे देखिए यहाँ पर बेरियम सलफेट के सफेद अविले अविले अविक्रिया को अविक्रिया कहते हैं अविक्रिया के रूप में इसका निर्मान होता है उसके बाद देखिए अविक्रिया जब किसी पदार्थ से अक्सिजन की विर्दी होती है जब किसी पदार्थ में अक्सिजन की विर्दी होगी तो इसको कहेंगे अविक्रिया जब किसी पदार्थ में अक्सिजन का हास होगा यानि कि ऑक्सिजन की बिर्धी होगी तो उपचेन और ऑक्सिजन का हास होगा तो अपचेन कहेंगे ठीक है जब किसी पदार्थ में ऑक्सिजन का हास होगा जब किसी पदार्थ में हैड्रोजन की बिर्धी होगी इसमें ध्यान में रखिएगा फिर से गवार रिपीट कर देते हैं जब किसी पदार्थ में ऑक्सिजन की बिर्धी होती है जब किसी पदार्थ में ऑक्सिजन की बिर्धी होती है और जब किसी पदार्थ में हैड्रोजन ऑक्सिजन की बिर्धी होगी हैड्रोजन का हास होगा इसको कहेंगे अपचयन और उपचयन कहेंगे और अपचयन में ऑक्सिजन का हास होगा और हैड्रोजन की बिर्दी हो जाएगे ठीक है आगे देखिए दैनिक जीवन में अपचयन अभिक्रियाओं का प्रभाव दैनिक जीवन में अपचयन अभिक्रिया का क्या क्या कमजोर हो जाती है, संचारित हो जाती है लोहे की वस्तों में जंग लगना चांदी के उपर काली परत वतांबे के उपर हडी परत चर्णा संचारन के उदारन है यह सद लेपन, विद्यूत लेपन और पेंट करके संचारन से धात्मों को बचाए जा सकता है जाता है, धार्तो के उपर एक परत बन जाती है, इससे क्या कहते हैं? संचारित हो जाता है, ठीक है? चली, विक्रित गंधिका वसायुक्त और तेलिये खादिस अमागरी वायु के संपर्क में आने पर उप्चाईत हो जाते हैं, जिससे उसके स्वाद और गंध में पडिवर् इसे विक्रित गंधिका कहते हैं अलग प्रकार का गंद आना, खराब हो जाना ठीक है, विक्रित गंधिका रोकने क्यों पाए परति ओक्सिकारक का उप्योग करके वायू रोधी बरतन में खाद समागरी को रखके वायू के अस्थान पर नाइट्रोजन गैस द्वारा और सीतलन द्वारा निफ्रीज वगेरा में रखके आप विक्रित गंधिका की गुन को रोक सकते हैं, ठीक है तो इस अभ्यास में इंपोर्टेंट पॉइंट्स इतना ही है इसका जो है चैप्टर के बीच में जो NCRT में ध्यान देने वाली बात यह है कि चैप्टर के आखरीम बहुत कम कोसिन आंसर है चैप्टर के बीच में कोसिन आंसर है तो चैप्टर के बीच के कोसिन आंसर को पहले मैं करवा दूँगा उसके बाद फिर चेप्टर में जो question answer दिया हुआ उसको करवा देंगे आप लोग कोशिस कीजेगा इसका notes बना लेने का एक बार ये दिए आप notes बना लीजेगा तो हमें विश्वास है कि आपको notes बनाते बनाते ही काफी कुछ याद हो जाएगा तो कोशिस कीजेगा आप लोग इसको बनाते हुए ही याद करने का और अधिक साधिक कोशिस कीजेगा उधारन के साथ याद करने का ठीक है ज़्यादा hardly नहीं लेना है easy way में याद करना है ठीक है तो फिर एक नया वीडियो हम बना के अपने YouTube चैनल Let's Easy to Learn पे डाल देंगे आप सब वह से आगड़ा होगा कि आप हमारे YouTube चैनल को लाइक करे वीडियो को और चैनल को सस्क्राइब करे जहां तक हो सके लिंक को अधिक साधिक शेयर करे और कुछ इसमें इंक्रिजमेंट करना हो तो इसके लिए